तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, Wang lin फिलहाल सोल रिफाइनिंग सेक्ट में एंटर कर चुका था और इसे केप भी दे, दे दिया जाता है। अब आगे, अब यहाँ पर एक ग्रीन लाइट को दिखाया जाता है जो कि सुजाकू प्लेनेट के ईस्टर्न साइड में अभी भी उड़ रहा था और बेसिकली ये इसका सोल था और ये कोई और नहीं, जायंट डेमन क्लैन के एंसेस्टर थे जिनके पीछे सुनटाई का डेमन चाइल्ड पड़ा हुआ था। इनका ओरिजिन सोल इसलिए इंजर्ड था क्योंकि डेमन चाइल्ड ने इन पर कई मुक्के बरसा चुका था और पूरे प्लेनेट के ये चक्कर मार चुके थे। और फाइनली नॉर्थ साइड में ये जाते हैं, डेमन चाइल्ड को वहाँ पर ट्रैप कर देते हैं क्योंकि बहुत पहले से वहाँ पर सुजाकू वालों ने कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाए थे। और अब फिलहाल ये जायंट डेमन क्लैन वापस लौट जाते हैं और उसके बाद किसी का बॉडी पोजेस करके ये कल्टीवेशन दोबारा से शुरू करते हैं। और वैसे भी ये काफ़ी खुश थे क्योंकि Wang lin का जो सेलेस्टियल स्वॉर्ड था वो भी इनके पास था। अब जब ये थोड़ा रिकवर कर जाते हैं तो सेलेस्टियल स्वॉर्ड के अंदर स्वॉर्ड स्पिरिट है वो तो इनको पता ही था, तो उसे ये बुलाते हैं कि बाहर निकलो। अब फर्स्ट डेविल यानी कि अपना जू लीगुओ ये बाहर निकल के आता है और तुरंत ही चिल्लाने लगता है कि मुझे माफ़ करिए, मुझे मत मारिए, वो जो Wang lin था वो बहुत ही गंदा इंसान है, मैं तो खुद उससे नफरत करता हूँ। इस दौरान डेमन क्लैन के एंसेस्टर इस पर कुछ अपना ऑरा यूज़ करते हैं और फर्स्ट डेविल चीखने लगता है और फर्स्ट एंसेस्टर इसे कहते हैं कि आज से तुम मेरे स्वॉर्ड स्पिरिट हो। जब ये ग्रीन लाइट फर्स्ट डेविल पे यूज़ करते हैं तो इन्हें लगा था कि फर्स्ट डेविल सील हो जाएगा, बट ऐसा कुछ होता नहीं है और ये भी ज़्यादा दिखाते नहीं है कि मैं बाद में इसके ऊपर रिसर्च करूँगा, नहीं तो इसको अगर पता चल गया तो ये समझ जाएगा कि मैं उतना भी पावरफुल नहीं हूँ। और फर्स्ट डेविल इधर सोचता है कि वो फिंड यानी कि Wang lin कब तक आएगा, उसका वेट करना पड़ेगा और मुझे यहाँ पर एक्टिंग करना पड़ेगा। और एंसेस्टर को ये भी नहीं पता चल पाता है कि ये ओरिजिन सोल नहीं है, मतलब ये जो बंदा है ये तो डेविल है और अगर ये कसम वसम भी खाए तो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इधर सीन शिफ्ट होता है और Wang lin को दिखाया जाता है। ये फिलहाल एक स्टोन बेड पे बैठा हुआ था जहाँ पर स्पिरिचुअल एनर्जी काफ़ी डेंस थी और कल्टीवेशन ये शुरू कर देता है। तीन दिन बीत चुके थे और Wang lin को लगता है ये थोड़ा स्लो हो रहा है काम, और फिर से टॉप क्वालिटी के स्पिरिचुअल स्टोन्स ये बाहर निकालता है और अपने आसपास पहले कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाता है ताकि किसी को ज़्यादा पता ना चले। समय बीतते जाता है और एक महीने और निकल चुके थे और फाइनली एक दिन Wang lin अपनी आंखें खोलता है। तीन स्पिरिचुअल स्टोन्स में से दो की पूरी ऑरा ये इस्तेमाल कर चुका था और आखिरी भी अब धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। और Wang lin फाउंडेशन के मिड फेज में पहुंचा था और इसके हिसाब से ये भी स्लो है और ये सोचता है कि अब इसके पास बस पंद्रह टॉप क्वालिटी के स्पिरिचुअल स्टोन्स बचे हैं, ये इन्हें वेस्ट नहीं कर सकता। इधर जो गुफा था, क्योंकि ये बहुत सारा स्पिरिचुअल एनर्जी इधर अट्रैक्ट करता था, तो उसमें क्रैक्स आने लगे थे और इसको समझ में आता है कि इसे गुफा बदलना पड़ेगा। फिलहाल ये अपने गुफे से बाहर निकलता है और इसे याद आता है कि जाउरू क्या कर रही होगी, क्या वो लिटिल वाइट को अभी भी परेशान कर रही होगी। और Wang lin इस दौरान ये सोचता है कि इसे इतना गंदा मारा गया कि ये फिर से एक नॉर्मल इंसान जैसा हो गया, लेकिन राखों में से उठना ही तो जिंदगी कहलाती है।
और एक दिन बाद नया साल भी शुरू हो रहा था। वहीं दूसरी तरफ एक लड़की इस दौरान सोल रिफाइनिंग सेक्ट के करीब पहुंच चुकी थी और Wanglin की नज़र उस लड़की के पे पड़ती है और इसे लगता है कि शायद इसे जानता है। और ये जो लड़की थी इनर पार्ट की तरफ बढ़ रही थी सोल रिफाइनिंग सेक्ट के, पर Wanglin फिलहाल उधर आगे की तरफ बढ़ जाता है और ये मिडिल एज मैन के पास पहुंचता है जो कि शायद फिलहाल इसके मेंटोर भी थे और वो भी हैरान थे कि तुम फाउंडेशन के मिड फेज में, और काफ़ी शॉक्ड थे। अब क्योंकि Wanglin का ओरिजिन सोल है नहीं, मतलब है जरूर बट वो टूट चुका है, नहीं तो अगर पूरी तरह से सही होता तो ये अपने पावर लेवल को भी छिपा सकता है, पर फिलहाल नहीं। अब इनके पूछने पर Wanglin बोलता है कि अच्छा खासा वहाँ पर स्पिरिचुअल एनर्जी था, मैं लकी था इसलिए मिड फेज में पहुँच गया। अब इस दौरान ये बंदा पूछता है कि तुम यहाँ पर क्यों आए हो। Wanglin बताता है क्योंकि मुझे गुफा बदलना है जहाँ पर ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी हो। अब मिडिल एज मैन समझाते हैं कि कल्टीवेटर्स को ज़्यादा लालची नहीं होना चाहिए, तुम्हारा कल्टीवेशन स्पीड काफ़ी फास्ट है, थोड़ा स्लो जाने की कोशिश करो, नहीं तो कोर फॉर्मेशन पे कभी पहुंच ही नहीं पाओगे। अब ये मान तो जाते हैं पर बोलते हैं कि गुफा बदलने के लिए तुम्हें एक मिड क्वालिटी का स्पिरिचुअल स्टोन देना पड़ेगा। Wanglin भी एक्टिंग करता है कि मैं काफ़ी दर्द में हूँ और इन्हें एक मिड क्वालिटी का स्पिरिचुअल स्टोन दे देता है। अब Wanglin को ये गुफा नंबर 803 देते हैं और ये खुद Wanglin जो पहले वाले गुफा में रहता था वहाँ पर बढ़ते हैं और यहाँ पर चेक करने के बाद इन्हें कुछ मिलता भी नहीं है। तो ये सोचते हैं क्या मैं ज़्यादा शक कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी ये इस बंदे पर ज़्यादा नज़र बना के रखेंगे। Wanglin का यहाँ पर नाम कियान मू है। अब जब ये इस गुफा की तरफ बढ़ता है तो यहाँ पर इसे स्पिरिट वेन जैसे दिखते हैं। हालांकि Wanglin का पावर लेवल काफ़ी नीचे आ चुका था, लेकिन 500 सालों का अनुभव और ये समझ जाता है कि कोई नेचुरल स्पिरिट वेन है जिससे इस जगह को लिंक किया गया और यहाँ पर एक फॉर्मेशन बनाया गया है। अब फिलहाल ये अपने गुफा में एंटर करता है और कल्टीवेशन में दोबारा बैठ जाता है। और यहाँ पर जो स्पिरिचुअल एनर्जी थी इस गुफा में पहले से बहुत ज़्यादा थी और यहाँ पर भी 2 महीने और निकल जाते हैं। धीरे धीरे इसका कल्टीवेशन लेवल बढ़ रहा था और जैसे जैसे पावर लेवल बढ़ता है आपको स्पिरिचुअल एनर्जी उतनी ही ज़्यादा चाहिए होती है। अब Wanglin वो जो फॉर्मेशन था उसे तोड़ने को देखता है ताकि ये जो स्पिरिट वेन्स है उसके नीचे में जो स्पिरिचुअल एनर्जी है उसे यूज़ करके ये कोर फॉर्मेशन लेवल पे पहुंच पाए। और फिलहाल ये इसे स्टडी करना शुरू करता है। अब Wanglin थोड़ा स्टडी करने के बाद इस फॉर्मेशन को तोड़ देता है और फॉर्मेशन के अंदर में एक स्पिरिचुअल स्टोन था, टू बी प्रिसाइज इसे क्रिस्टल कोन स्टोन कहते हैं। और Wanglin अब इस स्टोन को टच करता है और दोबारा से कल्टीवेशन में बैठ जाता है। अब क्योंकि क्रिस्टल कोन में अच्छी खासी एनर्जी थी तो Wanglin की बॉडी में एंटर करती है और इसके ऊपर में वो जो सील था टी डोमेन वाला वो धीरे धीरे और वीक होने लगता है। वहीं इधर सीन शिफ्ट होता है और जुयू कंट्री में वो जो ली युआन फेंग था जिसने कि टी डोमेन लगाया था Wanglin के ऊपर, उसे दिखाया जाता है। और फिलहाल इसका भी चेहरा काफ़ी डिम था और फाइनली ये अपनी आंखें खोलता है, पर इसके अंदर एक डर था क्योंकि जो लाइटनिंग फोर्स है सोनटाई ने इसे हिट किया था, ये अच्छा खासा इंजर्ड हुआ था। और ये सोचता है कि शेंगनियू जिंदा होगा या नहीं, लेकिन अगर जिंदा भी होगा तो मेरे टी डोमेन को तोड़ना इतना आसान भी नहीं है। और इस दौरान सोचता है कि इसके कंट्री की वो जो जूनियर थी रेड बटरफ्लाई, उसने ऐसा किया था कि उसका अभी तक कुछ पता नहीं चल रहा है क्या वो अभी भी क्लोज डोर कल्टीवेशन में है। और इस दौरान ये भी सोचता है कि जायंट डेमन क्लैन के एंसेस्टर शेंगन्यू की बॉडी क्यों चाहते थे, कुछ तो गड़बड़ है। इधर Wang lin अपने कल्टीवेशन से जागता है और फिलहाल का पावर लेवल फाउंडेशन के लेट फेज के भी पीक में पहुंच चुका था। और यहाँ पर एक कोल्ड ऑरा थी जिसे हम ब्लू फ्रॉस्ट कह सकते हैं, इसे फिलहाल ये अब्जॉर्ब कर रहा था। और ये सोचता है कि ये जो स्यूडो स्पिरिट्स है वेन्स की, वो ज़्यादा फायदा नहीं दे पा रही है। जहाँ पे रियल स्पिरिट होगा वहाँ पर अगर ये पहुँच जाए तो जल्दी जल्दी ब्रेक थ्रू कर सकता है। अब Wang lin बाहर निकलता है और जब ये बाहर निकल रहा था तो इससे सौ फीट के दूरी पे एक बंदा बाहर निकलता है। बेसिकली एक लेडी थी, इसके बाल काले थे और इसने सफ़ेद वस्त्र पहने थे और ये भी नोटिस करती है कि कोई इसकी तरफ देख रहा है। Wang lin को भी लगता है यार मैंने इसे देखा है, पर कहाँ। इसे लगता है कि ये लियू मे के जैसे दिखती है जो कि जुआन डाओ सेक्ट में पढ़ा करती थी, पर फिलहाल ये इग्नोर करके आगे बढ़ जाता है। इधर Wang lin गुफा नंबर सात सौ तिरालीस को ढूंढता है, जहां पर इसके हिसाब से जो स्पिरिट वेन्स हैं उसके पावर हो सकते हैं, यानी कि रियल स्पिरिट वेन की ये वाला गुफा शायद बहुत करीब था, पर उस गुफा के अंदर पहले से कोई था। पर जैसे ही इसे फील होता कि कोई है तो ये वापस जाने लगता है, पर वहां से कोई निकल के आता है और एक आवाज़ आती है कि कियानमू इधर आओ। मिडिल एज मैन हैरान थे कि यार ये इतना जल्दी जल्दी कैसे इसका पावर लेवल बढ़ रहा है। ये जब यहाँ पर आया था तो फाउंडेशन के अर्ली फेज में था और इन्हें लगता है कि शायद ये जब अगली बार मिले तो ये कोर फॉर्मेशन में पहुंच चुका होगा। ये समझ जाते हैं, लगता है इसके पास कोई बड़ा ट्रेजर है या तो ये अपने पावर को छिपा के रखा होगा। और ये इस दौरान कहते भी हैं कि लगता है मैं जब तुमसे अगली बार मिलूंगा तो मुझे तुम्हें फेलो कल्टीवेटर कह के बुलाना पड़ेगा। अब इस दौरान ये कियानमू से कहते हैं कि अगर तुम कोर फॉर्मेशन पे पहुंच गए तो जो कंपटीशन है तुम्हारे पास मौका रहेगा कोर डिसाइपल बनने का। अब Wang lin कहता है वो तो आप सही कह रहे हो, पर मेरे रूम में जो स्पिरिचुअल एनर्जी है वो काफ़ी नहीं है, क्या मैं दूसरा गुफा बदल सकता हूँ? अब ये बताते हैं कि सात सौ के नीचे के गुफा नंबर, उसके लिए एल्डर की परमिशन लगती है। Wang lin भी बोलता है मुझे गुफा नंबर सात सौ तिरालीस चाहिए। तो ये जो मिडिल एज मैन थे ये मान जाते हैं और Wang lin इनको इस बार स्पिरिचुअल स्टोन देता है, पर थोड़ा एक अलग भी देता है। पर मिडिल एज मैन भी सोचते हैं कि मैं भी देखना चाहूँगा ये इतना फास्ट कैसे कल्टीवेट करता है, आज रात को तो पता करके ही रहूँगा। अब वो जो गुफा था किसी और के नाम पर था पे था, पर मिडिल एज मैन उससे बोलते कि मैं तुम्हारा गुफा चेंज करने वाला हूँ। अब मिडिल एज मैन भी सोचता है कि फिलहाल कियानमू से डील करता हूँ, बाद में इस बंदे को देखता हूँ। इधर Wang lin सोचता है कि अगर वो मिडिल एज मैन यानी जिससे ये रूम चेंज करवा रहा है वो रात में नहीं आया तो वो जिंदा रहेगा और आया तो मारा जाएगा। और मिडिल एज मैन जैसे ही रात होता है Wang lin की गुफा की तरफ बढ़ता है और एक लालच के साथ, क्योंकि फिलहाल ये भी कोर फॉर्मेशन के अर्ली फेज में था और लंबे समय से था। और Wang lin को देखकर इसे एक उम्मीद जगी थी कि वैसे भी आउटर डिसाइपल्स मरे या जिंदा रहे, इनर डिसाइपल्स को यानी कि एल्डर्स को फ़र्क नहीं पड़ता है, तो कियानमू अगर मारा भी गया तो क्या ही फ़र्क पड़ेगा।
अब जब ये वांगलिंग के कमरे की तरफ बढ़ते तो वांगलिंग का कमरा आधा खुला था, तो ये खुद हैरान होते हैं। नहीं तो नॉर्मली जब कोई भी कल्टीवेट करता है तो अपने आसपास एक सीलिंग ऑरा तो लगा ही देता है, पर इन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है कि कुछ भी हो, फाउंडेशन लेवल का ही बंदा है ना, क्या ही कर लेगा। वांगलिंग इधर अपने गुफा में अपने बेड पर बैठा था और शांति से इनकी तरफ देखता है और ये मिडिल एज मैन जैसे ही आते हैं एक अटैक वांगलिंग की तरफ बढ़ा देते हैं। फिलहाल ये वांगलिंग को पकड़ना चाहते थे और इससे सवाल पूछना चाहते थे। अब वांगलिंग अपने बैग में से रेस्ट्रिक्शंस फ्लैग निकालता है और ये जो अटैक इनकी तरफ आ रहा था उसकी तरफ ये रेस्ट्रिक्शंस फ्लैग को बढ़ा देता है। मिडिल एज मैन हंसते, लगता है तुम सच में मरना चाहते हो, पर जैसे ही इनका तलवार रेस्ट्रिक्शंस फ्लैग से टकराता है इनका तलवार ही टूट जाता है। और वांगलिंग फिर बोलता है कि जब मैं कल्टीवेट करना शुरू किया ना तो तुम पैदा भी नहीं हुए थे। मिडिल एज मैन का चेहरा एकदम उतर चुका था और ये ब्लड वोमिट कर रहा था और अब भागने को देखता है। वांगलिंग एक चमाट मारता है और ये बंदा जमीन पे गिर जाता है और दोबारा से खून की उल्टी करता है और फिलहाल ऐसा रोते रोते कहता है कि मैं सोल रिफाइनिंग सेक्ट से हूँ। अब मिडिल एज मैन भी समझ चुका था तो ये अपने पूरे पावर को यूज़ करता है कि मैं आखिरी दम तक फाइट करूंगा और ये अपने कोर को एक्सप्लोड करने जाता है, पर वांगलिंग रेस्ट्रिक्शंस फ्लैग को एक्टिवेट करता है और इसके कोर को एक्सप्लोड होने से ही रोक देता है और इसके कोर को इसके बॉडी से निकाल लेता है और सीधा निकल जाता है। मिडिल एज मैन समझ चुका था ये बंदा फाउंडेशन लेवल पे हो ही नहीं सकता। और वांगलिंग भी कहता है तुम जान के क्या करोगे, क्योंकि वो पूछता है कि आप हो कौन। वैसे भी वांगलिंग इस बंदे को मारना नहीं चाहता था, पर इसकी लालच की वजह से इससे मारना पड़ा था। अब वांगलिंग गुफा नंबर सात सौ तिरालीस की तरफ बढ़ता है। अब यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन था, पर वांगलिंग रेस्ट्रिक्शन को तो समझ चुका था, तो सीधा गुफा के अंदर एंटर करता है और अंदर से आवाज़ आती है कि कौन। और जब ये वांगलिंग को देखता है तो बोलता है तुम फिर आ गए। लेकिन फिर इसे याद आता है यार ये बंदा टेलीपोर्ट कर रहा है, इसके भी एकदम डर के मारे आवाज़ एकदम कांपने लगती है और ये बोलता है सीनियर। इधर वांगलिंग इसके करीब पहुंच चुका था और वांगलिंग इस बंदे को बाहर फेंक देता है। अब इधर वांगलिंग यहाँ से जो स्पिरिट वेन शायद कनेक्ट होता होगा वहां पर अपने स्वॉर्ड को यूज करता है और एक टनल जैसा बना देता है जहां पर नीचे में इसे स्पिरिट वेन दिखते भी है। फिलहाल वांगलिंग ये जो बंदा था इसे भागने नहीं देता है, इसे एक फॉर्मेशन में ट्रैप करके रख देता है और जिस टनल से अंदर गया था उसे भी ये गायब कर देता है, मतलब ये नीचे में है और किसी को पता नहीं चलेगा। लेकिन अंदर में प्रेशर काफ़ी ज़्यादा था और ये और ज़्यादा नीचे जाते जाता है। फिलहाल वांगलिंग कल्टीवेशन में बैठ जाता है और इसके जो ओरिजिन सोल्स थे जो उसके बॉडी में बिखरे हुए थे अब एक दूसरे से ऐसा मिल मिल के कंडेंस हो रहे थे और इसका पावर लेवल बढ़ना शुरू होता है। Core formation, core formation early stage, core formation mid stage, late stage, nascent soul early phase. और यहाँ पर जो स्पिरिट वेंस थे फाइनली उसकी पूरी ऑरा ये एब्जॉर्ब कर चुका था। और इस माउंटेन पर जो भी स्पिरिट वेंस थे वांगलिंग आधे से ज़्यादा या बोले तो लगभग जिस एरिया में ये था उसे एब्जॉर्ब कर चुका था। अब इस समय जो आउटर डिसाइपल्स थे जो कि यहाँ पर कल्टीवेट कर रहे थे वो अपनी आंखें खोलते हैं, क्योंकि सभी के रूम में जो स्पिरिचुअल एनर्जी आता था वो स्पिरिट वेन्स के वजह से ही आता था, वो गायब हो चुका था। इधर वांगलिंग अपनी आंखें खोलता है और टेलीपोर्ट होता है।
और ये माउंटेन से बाहर आ चुका था। सभी डिसाइपल्स यहाँ पर शॉक्ड होकर के बाहर निकल चुके थे और सबसे यही सुनता है कि अचानक से कुछ तो वाइब्रेशन जैसा हुआ। और इधर वो जो बंदा था जो सात सौ तिरालीस कमरे में था, उससे भी वांगलिंग आज़ाद कर चुका था और वो वांगलिंग को देखकर और ज़्यादा हैरान था। वो समझ जाता कि ये कुछ बता नहीं सकता, नहीं तो वांगलिंग इसे निपटा देगा। और इस दौरान दूर से एक लड़की वांगलिंग की तरफ देख रही थी। इधर वांगलिंग फील करता है कि नासेंट सोल के मिड फेज के पीक पर था और इसका ओरिजिन सोल भी अब रिकवर हो रहा था। वो पूरी तरह से रिकवर नहीं हुआ था, लेकिन वांगलिंग अब अपने डोमेन को यूज़ कर सकता था। और वांगलिंग एक बात से और खुश था कि इस दौरान ये जो साल इसने कुछ बिताए, एक दो तीन साल जो भी, इसने लाइफ और डेथ डोमेन को और अच्छे से समझ गया, जिंदगी समझ करके। अब इधर इनर सेक्ट से भी दो तीन लोग बाहर आते हैं, खास करके एक एल्डर, और सभी को बोलते हैं कि शांत रहो। अब ये जो ओल्ड मैन थे ये चिल्लाते हैं, लियो फूलिन कहाँ गया? अब तीन लोग जो कि इस जगह को गार्ड करते थे, ये इनर डिसाइपल्स थे, बट आउट आउटर सेक्ट को गार्ड करते थे। अब इनमें शायद कोई बोलता है कि लियो फिलिन थोड़ा ज़्यादा ही लालची हो गया था। ये जो ओल्ड मैन थे ये नासेंट सोल के अर्ली फेज में थे और जो बगल में दो थे वो कोर फॉर्मेशन के लेट फेज में। और ओल्ड मैन पूरे एरिया को ऑब्जर्व करते पर ज़्यादा शॉकिंग था। और फिलहाल ये आउटर डिसाइपल्स को बोलते कि यहीं कल्टीवेट करो और कुछ मतलब नोट करते हैं और इनर सेक्ट में फेंक देते हैं। वांगलिंग भी इधर एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है और कल्टीवेट करता है। और ओल्ड मैन इस दौरान सभी डिसाइपल्स को स्कैन मार रहे थे अपने डिवाइन सेंस के थ्रू। फिलहाल ये लोग ऑब्जर्वेशन करते हैं जो स्पिरिट when था उसके अंदर में पहुंचते हैं, जहां पर बिल्कुल भी एनर्जी बचा ही नहीं था और ऐसा कभी इन्होंने सुना भी नहीं था और न तो कभी सोल रिफाइनिंग सेक्ट में हुआ था। अब इनकी नज़रें वांगलिंग पर भी जाती जो कि फाउंडेशन फेज के लेट फेज में था। मतलब वांगलिंग अब अपनी ऑरा को छिपा सकता था क्योंकि इसका ओरिजिन सोल अब रिकवर हो चुका था, पूरी तरह से नहीं पर फिर भी काम के लायक हो चुका था। अब इधर इनर सेक्ट से दस रेज ऑफ लाइट बाहर आती और दस लोग यहाँ पर प्रकट होते हैं। इनमें से जो पांच लोग थे वो नासेंट सोल पे थे और बाकी पांच कोर फॉर्मेशन के मिड फेज में, खास करके एक मिडिल एज मैन जो कि नासेंट सोल के फिलहाल लेट फेज पे थे। और आते ही वो जो ओल्ड मैन टाइप थे उनसे पूछते हैं कि हुआ क्या था, सब चीज़ बताओ। फिलहाल ये लोग आसपास के एरिया को सील कर देते हैं। वांगलिंग देखता है इन चीज़ों को पर ये एकदम शांत बैठा था। ये जानता था अगर पकड़ा भी गया तो मॉस्किटो बीस्ट को यूज़ करेगा और यहाँ से भाग सकता है, लेकिन फिलहाल इसके लिए ये जगह सही था, मतलब कल्टीवेट करके पावर लेवल को बढ़ाना। इस दौरान इनर सेक्ट से एक मिडिल एज स्कॉलर बाहर आते हैं और फिलहाल ये लोग पूरे एरिया को इंस्पेक्ट कर रहे थे। वांगलिंग को इस दौरान थर्ड ग्रुप में रख दिया गया था, मतलब ऐसे जितने भी आउटर डिसाइपल्स थे उनको ग्रुप्स में बांट दिया गया था और सभी ग्रुप्स को अलग-अलग जो पावरफुल लोग थे वो इंस्पेक्ट कर रहे थे और एक एक करके सभी को आगे बुलाते थे, चेक करते थे, फिर पीछे फेंक देते थे।
और ये जो ग्रुप थर्ड को इंस्पेक्ट कर रहे थे वो बोलते भी हैं ये जो टेक्निक हम यूज़ कर रहे हैं ये इनर डिसाइपल्स पे यूज़ करते हैं, तो तुम आउटर डिसाइपल्स को अच्छा फील करना चाहिए। अब वो जो बंदा था जो कि पहले सात सौ तिरालीस नंबर वाले गुफा में था, अब उसे आगे बुलाया जाता है और इसे इंस्पेक्ट करने के बाद ये पीछे भेज देते हैं। वो बंदा भी अच्छा फील करता है। ये लोग बेसिकली लोगों के मेमोरीज को चेक कर रहे थे, लेकिन इसके मेमोरी में भी Wang lin ने रेस्ट्रिक्शन लगाया था तो ये लोग देख भी नहीं पाते। अब बारी आती है Wang lin की। Wang lin आगे आता है, इसे इंस्पेक्ट करते हैं, फिर इसे पीछे भेज देते हैं। फिलहाल यहाँ पर कोई मिलता भी नहीं है, तो फिलहाल मिडिल एज मैन इशारा करते हैं कि सभी को अपना अपना गुफा मिल जाएगा, थोड़ा वेट करो। Wang lin को यहाँ पर एक छोटे से पहाड़ के आसपास का गुफा दे दिया जाता है। Wang lin इधर बैठा था और सोचता है कि ज़्यादा स्पिरिट वेन्स यहाँ के ये यूज़ नहीं कर सकता, नहीं तो अगर यहाँ पर कोई सोल ट्रांसफॉर्मेशन का होगा या सोल फॉर्मेशन का तो इसे पकड़ लेगा। और वैसे भी उन्होंने इसे फील तो किया ही होगा, लेकिन एक चीज़ ये, जब स्पिरिट वेन को एब्जॉर्ब कर रहा था तो फील किया था, यहाँ पर उससे भी बड़ा थोड़ी दूर में स्पिरिट वेन है जो कि शायद मेन स्पिरिट वेन हो सकता है और शायद ये इनर सेक्ट के अंदर होगा। और अगर ये वहाँ पे कल्टीवेट करे तो इसके हिसाब से इसका जो पावर लेवल है जहाँ पर ये पहले हुआ करता था सोल फॉर्मेशन के मिड फेज के आसपास, ये वहाँ पर पहुँच सकता है। और ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम हुआ तो ये स्टार कंपास को यूज़ करके यहाँ से भाग सकता है। और इसे पता था कि जून के महीने में इनर सेक्ट के लिए कॉम्पिटिशन है, अगर ये वहाँ पे अच्छा किया तो अंदर कल्टीवेट कर पाएगा, क्योंकि इसके लिए बहुत फायदे थे। ये जो सोल रिफाइनिंग सेक्ट है ये सोल फ्लैग बनाने में ज़्यादा कारीगर लोग हैं, तो इसे ये सब टेक्निक्स भी अच्छे से सीखने को मिल जाएगा। अब Wang lin यहाँ पर सेलेस्टियल जेड को यूज़ करने को सोचता है, जो कि इससे सेलेस्टियल रियल्म से मिला था, ताकि ये जो टी डोमेन का मार्क है इसे ये तोड़ पाए। अब Wang lin सेलेस्टियल जेड का एक छोटा सा टुकड़ा अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब करता है और काफ़ी पेन फील करता है। वहीं इस समय सीन शिफ्ट होता है और चू माउंटेन्स के आसपास के एरिया को दिखाया जाता है, जहाँ पर एक टाइगर था और उसके साथ में एक लड़की। लड़की ने रेड पैंट्स पहने थे और फूलों वाला ऊपर में कोई कपड़ा, दो चोटी इसने बाल बांधे थे और टाइगर के ऊपर ये बैठी थी। चेहरे पर एक अलग ही स्माइल था। और ये लड़की जाउरू थी, जो कि अभी भी लिटिल वाइट को यानी कि इस टाइगर को परेशान करते रहते थे। और इस दौरान ये सोचती है पता नहीं अंकल कब वापस लौटेंगे। इधर टाई को दिखाया जाता है जो कि पगोड़ा के आसपास ही थे और जाउरू की तरफ देखते हैं, क्योंकि Wang lin कहाँ पर गया इन्हें भी अभी तक पता नहीं था, बस इन्हें इतना पता चला था कि वो गायब हो चुका है। तो जाउरू को ये कुछ बताते भी नहीं है और इसे इतना तो पता था कि इसके जो बेनिफैक्टर है यानी कि Wang lin वो मरे तो नहीं होंगे, वो जरूर कहीं ना कहीं होंगे और वापस आएंगे एक दिन। और टाई से सौ फीट की दूरी पे थंडर टोड भी बैठा था और सूरज की रोशनी का मजा ले रहा था। और ये कभी-कभी जब एंशिएंट गॉड वाले लैंड में हुआ करता था तो उस एरिया को मिस भी करता था। और इसे इस दौरान Wang lin की भी याद आती है और साथ में उस मॉस्किटो बीस्ट की भी।
समय बीत रहा था और जून का महीना यानी कि गर्मी का मौसम अब आ चुका था। गर्मी कम मतलब स्प्रिंग बीत चुका था और सोल रिफाइनिंग सेक्ट में अब ये कंपटीशन जो था वो शुरू होने वाला था। वांगलिंग भी इधर अपने कल्टीवेशन से जागता है और इसकी जो फेस पर वो जो टी मार्क था वो पहले से और कम हो चुका था। बस आठ पीसेस दिख रहे थे। ये जो आठ पीसेस थे यानी आठ मार्क्स, ये सुनटाई के सेल का मार्क था। वांगलिंग अपने पावर लेवल को चेक करता है। फिलहाल ये नासेंट सोल के लेट फेज में था और गुफा से बाहर निकलता है। और वांगलिंग इस दौरान सोचता है कि इसने ज़्यादातर समय लोगों को मारा है तो इसका जो डेथ हो रहा है वो ज़्यादा स्ट्रांग है। अब ये धीरे धीरे लाइफ भी देख रहा था तो जिंदगी वाला यानी कि लाइफ डोमेन भी इसका धीरे धीरे स्ट्रांग हो रहा था। इसने वैसे तो लिमुवान के लाइफ को बचाया था और जावरू के साथ रहा था तो थोड़ा लाइफ फोर्स स्ट्रांग हुआ था पर उतना भी नहीं। और जब से इसका पूरा पावर लेवल एक बार नीचे गया था फिर अभी ये ऊपर जा रहा है, तो इसे एक नया नजरिया मिला था लाइफ को देखने का, डेथ को देखने का, कि कभी-कभी कैसा होता है कि जो दिखता है वो होता नहीं है। मतलब आप देख रहे हो कोई खुश है पर कभी-कभी वो रहता नहीं है। कभी-कभी आप देखते हो कि कोई रोते रहता है पर वो अंदर से काफ़ी खुश होता है, बस दुनिया को दिखाता है, कुछ वैसा समझो। और ये समझ रहा था कि जैसे जैसे ये समझ रहा है चीज़ों को, इसका जो ब्रेक थ्रू है इसके डोमेन लेवल का शायद सोल फॉर्मेशन के लेट फेज में जा सकता है जब इसका पावर लेवल रिकवर करेगा। इधर ये बाहर घूम रहा था, मतलब ऐसे अपने विचारों में था, और एक वोमेन इसे दूर से देख रही थी और काफ़ी कंफ्यूज थी, लाचार थी। इधर वांगलिंग अलग सोच रहा था कि एंसेस्टर जाओई ने, सीनियर जाओई ने इसे अपना एसेंडेंट वो क्रिस्टल या बोल लो या जो भी, वो भी दिया है, तो इसके लिए एसेंडेंट लेवल पे जाना थोड़ा इजी होगा, लेकिन पहले इसको सोल ट्रांसफॉर्मेशन में पहुंचना पड़ेगा। और इस दौरान ये ये भी सोचता है कि टियान यूनजी ने इसे अपना डिसाइपल बोला है, लेकिन पहले इसे इस प्लेनेट से निकलना पड़ेगा और टियान यूनजी प्लेनेट पे पहुंचना पड़ेगा। सिटुनान को भी जगाना पड़ेगा क्योंकि इसे प्लेनेट क्रिस्टल चाहिए, तभी जाकर के ये अपने जी रियल्म को दोबारा हासिल कर सकता है। अब वांगलिंग जब आगे जा रहा था तो इसकी नज़र उस वुमेन पे पड़ती है। वो लड़की अपनी नज़रों को हटा लेती है और यहाँ से हट जाती है। वांगलिंग उसी जगह पे पहुंचता है जहाँ पर वो लड़की थी। लड़की थोड़ी दूरी पे थी और वांगलिंग इससे पूछता है, क्या तुम मुझे जानती हो? अब लड़की बोलती है, क्या तुम मुझे नहीं पहचान रहे? वांगलिंग को याद नहीं आ रहा था, यहाँ पे हवा का झोंका चल रहा था। लड़की एकदम परी के समान थी। अब ये फाइनली बोलती है कि मेरा नाम लियो मे है। वांगलिंग बोलता है, लियो मे? मैं तुम्हें नहीं जानता। लियो मे स्माइल करती है और उसकी जो मुस्कुराहट थी वो मानो खिलते हुए फूल के समान हो, आसपास के माहौल को भी यह ढक देती है। इसकी इतनी सुंदर थी, सुंदरता थी। अब इस दौरान फाइनली ये बोलती है कि वांगलिंग, आप एक बड़ी तलवार लेकर के हेंगियो सेक्ट में घुमा करते थे, क्या आपको अभी भी याद नहीं आया? वांगलिंग को पहले से पता चल चुका था, मतलब गेस तो कर चुका था, पर ये थोड़ा सा एक्टिंग कर रहा था। अब वांगलिंग फाइनली एकदम काम एक्सप्रेशन के साथ बोलता है, अच्छा हाँ मुझे याद आया, तुम वही लियू में हो ना जो जुआन डाओ सेक्ट की डिसाइपल थी और तुम्हारे पास प्योर वाटर स्पिरिट रूट्स थे, लेकिन तुम तो सुजाकू की डिसाइपल नहीं थी। लियू में चौंक जाती है कि आप कहना क्या चाहते हो। Wanglin इस दौरान इस लड़की की तरफ एकदम शांति से देखता है। फाइनली लियू में भी बोलती है, लगता है आपको कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है। पर Wanglin जानता था यह जुआन डाओ सेक्ट में भी थी, ये सोल रिफाइनिंग सेक्ट में भी आ चुकी है, सुजाकू की डिसाइपल भी है, चीज़ें आसान नहीं है। लियू में फाइनली बोलती है, बस इतने से आपने इतना कुछ डिड्यूस कर लिया, मतलब जान लिया, आपको मानना पड़ेगा मैं सच में सुजाकू से हूँ, क्या आप मुझे टेस्ट कर रहे हो? और ये फाइनली बोलती है कि मैं सच में सुजाकू के डिसाइपल हूँ। Wanglin एक स्माइल देता है कि मैं तुम्हें टेस्ट कर रहा हूँ, तुम्हारे हाथ पर ये ब्रेसलेट है, मैंने रेड बटरफ्लाई के पास भी देखा था, ऑब्वियस है यार कि तुम सुजाकू के डिसाइपल हो। और Wanglin यहाँ से निकल जाता है और लियू में इस दौरान अपने ब्रेसलेट की तरफ देखती है, उसके बाद Wanglin की तरफ देखती है और कहती है 500 सालों में ये काफ़ी बदल चुका है, इस बंदे का दिल स्टील के समान है, लेकिन इसका डाउ हार्ट क्या है, ये भी ये बात सोचती है। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।